दोस्तों तो चलिए आज एनटीपीसी railway SSC CHSL सब में पूछे जाने वाले बार बार दोहराए जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट जीके जीएस के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है, क्रिकेट में एलबीडब्ल्यू का क्या अर्थ है? ऑप्शंस हैं leg before wicket, leg between wicket, leg beyond wicket या लेग ब्रेक विकेट। सही आंसर है option A, leg before wicket. Cricket में एलबीडब्ल्यू का अर्थ लेग बिफोर विकेट होता है। क्वेश्चन नंबर दो है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ऑप्शंस हैं 1935, 1965, 1919 या 1930। सही आंसर है ऑप्शन सी 1919। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन है, दुनिया का सबसे सस्ता पासपोर्ट किस देश का बना है? ऑप्शंस हैं यूएई, फ्रांस, नेपाल या भारत। सही आंसर है ऑप्शन ए यूएई। दुनिया का सबसे सस्ता पासपोर्ट यूएई देश का बना है। क्वेश्चन नंबर चार है, भारत में कितने प्रकार के पासपोर्ट होते हैं? ऑप्शंस हैं एक, दो, तीन या चार। सही आंसर है ऑप्शन सी तीन। भारत में तीन प्रकार के पासपोर्ट होते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कुतुब मीनार को किसने बनवाया है? ऑप्शंस है रजिया, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश या बलबन। सही आंसर है ऑप्शन बी कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुब मीनार को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया है। ऑप्शन बी सही आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर छः है, कुतुब मीनार में कितने मंजिल की इमारत है? ऑप्शंस हैं सात मंजिल, आठ मंजिल, छः मंजिल या पाँच मंजिल। सही आंसर है ऑप्शन डी पाँच मंजिल। कुतुब मीनार पाँच मंजिल की इमारत है। ऑप्शन डी सही आंसर है पाँच मंजिल। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? ऑप्शन है माही नदी, कावेरी नदी, ब्रह्मपुत्र नदी या गंगा नदी। सही आंसर है ऑप्शन ए माही नदी, जो यह गुजरात में है। भारत में माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। ऑप्शन ए सही आंसर है माही नदी। क्वेश्चन नंबर आठ है, अर्थशास्त्र के जनक कौन है? ऑप्शन है रिकार्डो, एडम स्मिथ, माल्थस या रॉबिन्सन। सही आंसर है ऑप्शन बी एडम स्मिथ। अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नौ है, आर्य भारत में सर्वप्रथम कहाँ से आए थे? ऑप्शन है पांचाल, पंजाब, तिब्बत या प्राग ज्योतिष।
सही आंसर है ऑप्शन सी तिब्बत से। आर्य भारत में सर्वप्रथम तिब्बत से आए थे। सही आंसर है option C Tibet. Next question, question number दस है, सौर प्रणाली की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? ऑप्शन है कॉपरनिकस, न्यूटन, केपलर या गैलीलियो। सही आंसर है ऑप्शन ए कॉपरनिकस। सौर प्रणाली की खोज कॉपरनिकस ने किया था। ऑप्शन ए सही आंसर है कॉपरनिकस। अगला क्वेश्चन है, किस बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है? ऑप्शन है विशाखापत्तनम, कांडला, मुंबई या कोलकाता। सही आंसर है ऑप्शन बी कांडला बंदरगाह। कांडला बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर है कांडला। क्वेश्चन नंबर बारह है, भगत सिंह का स्मारक कहाँ स्थित है? ऑप्शन है फिरोजपुर, अमृतसर, लुधियाना या बिलासपुर। सही आंसर है ऑप्शन ए फिरोजपुर। भगत सिंह का स्मारक फिरोजपुर में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है क्वेश्चन नंबर बारह का फिरोजपुर। क्वेश्चन नंबर तेरह है आपका, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकार थे? ऑप्शन है सत्ताईस, छब्बीस, पच्चीस या चौबीस। सही आंसर है ऑप्शन डी चौबीस। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थकार थे। ऑप्शन डी सही आंसर है चौबीस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, पेंच टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या दोनों ए और बी। सही आंसर है ऑप्शन डी दोनों ए और बी। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश दोनों के बीच पेंच टाइगर रिजर्व आता है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा महाराष्ट्र और Madhya Pradesh. Next question, question number पंद्रह है, एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? ऑप्शन है रूस, ब्रिटेन, इंग्लैंड या इटली। सही आंसर है ऑप्शन बी ब्रिटेन। एकल नागरिकता का प्रावधान ब्रिटेन देश से लिया गया है। ऑप्शन बी सही आंसर है ब्रिटेन। तो इसी तरह के इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग जी के जी एस को क्वेश्चन को जानने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।